आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। महाराष्ट्र सरकार को लेकर भारतीय जनता पार्टी नए नए पैतरे खेल रही है, नई नई बातें सामने आ रही हैं। चाहे भैया जी जोशी का बयान हो कि देवेंद्र फडणवीस बहुत समय तक एक्स मुख्यमंत्री नहीं रहने वाले हैं, यानी एक्स सीएम नहीं रहने वाले हैं, बहुत जल्दी मुख्यमंत्री बन जाएंगे। इससे पहले भी शिवसेना गठबंधन दल था, आपको पता ही है, एनडीए का घटक दल था, लेकिन कांग्रेस और एनसीपी के साथ गठबंधन भी कर लिया। शिवाजी का महोत्सव था, उसमें लोग शामिल हुए, वहीं एनसीपी के नेता nawab malik भी शामिल हुए। तो उनको लेकर एक जय घोष का नारा दिया जाता है। अपने अपने विचार हैं, अपने अपने नारे हैं, अपनी अपनी झंडे को ऊपर करने के लिए, ऊंचा करने के लिए नारों का प्रयोग किया जाता है, और जो आवश्यक भी होते हैं, महत्वपूर्ण भी होते हैं, लेकिन किसी पर थोपा नहीं जा सकता है। लेकिन यदि आप सरकार में हैं, महाराष्ट्र में हैं, तो आपका फर्ज भी शायद कहीं ना कहीं बन रहा हो गठबंधन को लेकर कि आप भी वह नारे बोले। जय घोष के नारे को लेकर एनसीपी के नेता nawab malik को घेरा गया है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा। शिवसेना ने नहीं घेरा, आप सोचिए, गठबंधन दल है, शिवाजी के बेहद करीब है, शिवसेना के कार्यकर्ता हो या uddhav thackeray हो, सावरकर को लेकर भी वह बहुत करीब हैं। लेकिन <clears throat> इससे पहले शिवसेना कोई बयान आता, भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि nawab malik ने जय घोष का नारा नहीं लगाया। वह जो शामिल हुए थे, क्या वहां का भंडारा खाने के लिए शामिल हुए थे nawab malik? uddhav thackeray के साथ जो गठबंधन किया है, क्या केवल सत्ता में रहने के लिए किया है? वह तो मुख्यमंत्री नहीं बने। nawab malik ने फिर जो सफाई दी, उन्होंने कहा उन्होंने जय घोष का नारा लगाया था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने वीडियो में खराबी करके, हमने आपको बताया था कि भारतीय जनता पार्टी विज्ञापन के संबंध में उनकी आईटी सेल, प्रोपेगेंडा करना, इस मामले में वह हिटलर को भी पीछे छोड़ चुके हैं। और आईटी सेल की तो उनकी हम जितनी तारीफ कर सके उतनी ही कम है। उनके आईटी सेल के जो कार्यकर्ता हैं, जो सौ रुपये दिहाड़ी या दो सौ रुपये दिहाड़ी में काम करते हैं, वह कभी खाली नहीं रहेंगे। अगर वह भारतीय जनता पार्टी की आईटी सेल से बाहर भी आते हैं तो उन्हें कहीं ना कहीं मीडिया जगत में काम मिल जाएगा, जिस तरह उन्होंने ऊंचाइयों को छुआ है प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए। तो जय घोष के नारे को लेकर भी कहीं ना कहीं हो सकता है वीडियो में कोई फेरबदल किया हो। यदि nawab malik ने यह नारा नहीं भी दिया है तो रोष व्यक्त करेंगे uddhav thackeray, लेकिन उनका बयान अब तक सामने आया ही नहीं।
इससे पहले विचलित हो जाते हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता, जो शिवाजी को प्रधानमंत्री मोदी के समान रखने की कोशिश कर रहे थे और कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी को उनसे ऊंचा आंकने की कोशिश कर रहे थे। लताड़े भी गए, फटकार भी लगी, फिर शिवाजी का मुद्दा सामने ले आए हैं। जिस तरह हमने बताया कि भैया जी जोशी जो कि महासचिव हैं आरएसएस के राष्ट्रीय, तो उन्होंने भी बयान दिया था कि एक्स चीफ मिनिस्टर नहीं रहने वाले हैं देवेंद्र फडणवीस। इन्हीं बातों को लेकर नए नए हथकंडे सामने लाए जा रहे हैं, कभी सावरकर के रूप में तो अब शिवाजी के रूप में नया पैतरा सामने आ गया है। nawab malik ने जय घोष का नारा नहीं दिया था तो क्या इससे कोई परेशानी है? यदि दिया भी है तो क्या इससे कोई परेशानी है? अब तक uddhav thackeray का कोई बयान सामने नहीं आया है, तो भारतीय जनता पार्टी को क्या परेशानी हो गई? इस संबंध में आपकी राय बहुत ही महत्वपूर्ण है। अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।